क्रिशन भगवान इसे कह रही है तेरी मानूंगी नहीं तने खानों पड़ेगो शाम खीचडो तेरी मानूंगी मेना मेरे बापू गएगा तने खानों पड़ेगो शाम खीचडो तने खानों पड़ेगो शाम खीचडो जिन्द कर गई जिन्द करके बैठ गई भगवान से बाते कर रही है उस तस्वीर से बाते कर रही है देखिए वैसे लोग कहते हैं कि तस्वीर से बाते करनी बेकार यह पत्थर है यह बात नहीं करते लेकिन यह बात करते हैं अगर कोई करने वाला वो बजना अपने सुनाओगा कौन कह बाबा नदे को लेने वाला चाहिए अब क्रिशन भगवान को कह रही है बाट बापू की जो है तू देखरो वो नी आवेंगे वो तो आज सहर गयो मेरी डूटी लगा गयो आज मने पूरन कर जो काज जोडू हाथ तेरे बाहराज ठने खाना पड़े गोश्या में फीचडो पने खाना पड़े गोश्या में फीचडो मेरी बापू देखरो शाम जी ने सुनवाई नहीं करी, तो लालच देने लगी, लालच तो भई लालच जी होता है, क्याई बार एक भगत दस रुपे छड़ाएगा, कोई कोई आएगा ग्यारे सु चड़ा देंगा, अब भगवान के सामने तुम ग्यारे लाग चड़ा दू, उन्हें क्या लेना, यह तो हम जैसे लोग उनने चाहिएँ पैसे, लालस देने लगी, यह कहने लगी, देख देशी घी रख्या खिछडी में, उस भगवान की तरब देख रही है, और कह रही है, फिर गो चटकारों, तु तो भार को फिर गो चटकारों, तन आज तलक नो खाएँ, तेरो जी लागे लगचायों, फिर तू काहेगो सर्मायों, खाना, जैख। जेहो तन में खाणों पड़े गोश्यम खीचणों अब लालच भी दिखा लिया भगवान ने खीचड़ा नहीं खाया तो एक बात और दिमाग में आयो छोड़ी सी बच्ची समझ गई है अपने बापू को देखती थी किस तरह भग लगाते हैं आज भी ऐसे ही भग लगता है कि वो पड़दा वो पड़दा गेर के भग लगाया जाता है तो याद आ गया है बापू तो पड़दा गेर दे थे अब कह रही है ओ मैं समझी मेरे सामी सर्मावे तू परदे की ओट करना चाहवे ले तो परदो दियो गेर अबनों करियो बापा देर मन भी तो खानो फेर खने खानों पड़े गोशाम फीचडों परदे खानों पड़े गोशाम फीचडों कि ओकर दे लुदाना वे खानों पर्दो गेर दियो और दूर बैठ गई जाके कहने लगी अगर तू नहीं खाएगा तो मैं भी नहीं खाऊँगे जिद ये जिद होती है क्या हुआ पर्दो गेर के बैठी है कर्पापाई शाम खीचडो खाने में नवार लाई बाव के भूँके हैं भगवाद बाव के भूँके हैं भगवाद वो तब भाटी तू नयगान रखते हैं भग्तों का धान देखो सामरे ने खालियो है खीचडो देखो सामरे ने खालियो है खीचडो उठाइए दोनवास सीधे और कहिए सच्चे दर्वार की